वक्त की बड़ी खबर के साथ। तो सबसे पहले बड़ी और अहम जानकारी का रुख करते हैं। तो रामगढ़ सीट पर उपचुनाव का रण, बड़ी और अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़ की मेहनत रंग लाई है और मंत्री जवाहर सिंह और गौतम दक सफल रहे हैं। तो बागी जय आहूजा को मनाने में बीजेपी कामयाब रही है, ये इस वक्त की बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। तो रामगढ़ सीट के उपचुनाव को लेकर के जय आहूजा अब उपचुनाव में बगावत नहीं करेंगे, उनको मना लिया गया है। टिकट नहीं मिलने की वजह से आपको बता दें कि उनकी नाराजगी थी, लेकिन अब जो जानकारी है बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मनाने के लिए पहुंचे थे। मदन राठौड़ की मेहनत अब रंग लाई है और अब उपचुनावों में वो बगावत नहीं करेंगे। तो मंत्री जवाहर सिंह दक और मंत्री जवाहर सिंह और गौतम दक दोनों आपको बता दें कि पहुंचे थे बागी जय आहूजा को मनाने में। अब बीजेपी पूरी तरह से कामयाब रही है और अब जय आहूजा उपचुनाव में बगावत नहीं करेंगे, ये इस वक्त की बड़ी जानकारी और बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। तो ये बड़ी खबर है, मंत्री जवाहर सिंह और गौतम दक इसमें सफल रहे हैं। रामगढ़ विधानसभा सीट के उपचुनाव को लेकर के जो बागी स्वर थे वो देखने को मिल रहे थे, क्योंकि टिकट नहीं मिलने की वजह से नाराजगी थी। लेकिन अब बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़, मंत्री जवाहर सिंह और गौतम दक, इन तीनों ने जिस तरीके से प्रयास किया, बातचीत जय आहूजा के साथ हुई और उसके बाद अब जय आहूजा मान गए हैं और अब उनका ये कहना है कि वो उपचुनावों में कैंडिडेट जो घोषित किया गया है उसका साथ देंगे, बगावत नहीं करेंगे, ये बात भी उन्होंने कही है। तो बीजेपी के लिए आप एक तरीके से कह सकते हैं कि रामगढ़ सीट पर यह राहत भरी खबर है, क्योंकि बगावत अगर होती तो जाहिर है कि इसका जो नुकसान है वो भारतीय जनता पार्टी को होता। जय आहूजा जो कि यहां से टिकट की दरकार कर रहे थे, लेकिन उनको क्योंकि पार्टी ने टिकट नहीं दिया इसलिए उनके और उनके समर्थकों में नाराजगी थी और इसी को लेकर के आप देख रहे हैं कि लगातार ये कोशिश हो रही थी कि मनाया जाए आहूजा को, और अब जय आहूजा को मनाने में बीजेपी सफल रही है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़, मंत्री जवाहर सिंह और गौतम दक, इन तीनों की मेहनत आप एक तरीके से कह सकते हैं कि रंग लाई है। तो अलवर अलवर की ये जो रामगढ़ सीट है इस पर अब बगावत के सुर आपको नहीं सुनाई पड़ेंगे, क्योंकि जय आहूजा अब इस चुनाव में उस इस उपचुनाव में बगावत नहीं करेंगे, ये जानकारी फिलहाल मिल रही है। तो उपचुनावों को लेकर के ये बड़ी खबर है और बीजेपी के लिए कम से कम ये राहत की भी खबर है। और चलिए सीधे रुक कर लेते हैं, दिनेश शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं जानकारी के साथ। दिनेश, कैसे इसको देख पा रहे हैं, क्योंकि रामगढ़ सीट पर सबकी निगाहें थीं, फिर हम लोगों ने देखा टिकट का आवंटन होता है, जय आहूजा नाराज हो जाते हैं, अपनी नाराजगी को खुलकर वो व्यक्त भी करते हैं, फिर प्रदेश अध्यक्ष लगते हैं, दो मंत्रियां मंत्री पहुंचते हैं। आज जानकारी यह है कि अब वो मान गए हैं, बगावत नहीं करेंगे। कैसे देखें इस पूरे प्रकरण को?
बिल्कुल, देखिए आयुष, प्रदेश में जिन सात सीटों पर विधानसभा उपचुनाव हो रहे हैं उनमें रामगढ़ सीट को काफी हॉट सीट माना जाता है, बड़ी हाई प्रोफाइल सीट है रामगढ़ की। यहाँ पर जब बीजेपी ने सुखवंत सिंह को टिकट की घोषणा की तो जो पूर्व में लड़ चुके हैं यहाँ से रामगढ़ से जय आहूजा, उन्होंने बिल्कुल एकदम से मोर्चा खोल दिया, पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया और उन्होंने जो रामगढ़ में महापंचायत की उसमें साफ ऐलान कर दिया था कि वो हर कीमत पर यहाँ से चुनाव लड़ेंगे और सुखवंत सिंह का विरोध करेंगे। उन्होंने कहा था कि पार्टी ने एक ऐसे व्यक्ति को यहाँ से टिकट दिया है जो कभी रामगढ़ में सक्रिय नहीं रहा, पिछले आठ नौ महीनों में उस व्यक्ति ने कभी कार्यकर्ताओं से कोई संवाद नहीं किया, तो ऐसे में जो टिकट पर अधिकार बनता था वो जय आहूजा का बनता और पार्टी का ये फैसला गलत है। तो जय आहूजा के इन बगावती स्वर को देखते हुए जो बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष हैं मदन राठौड़, उन्होंने पूरी तरीके से यहाँ पर बगावत को डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की। जो राजस्थान सरकार में मंत्री हैं, दो मंत्रियों को यहाँ पर रवाना किया गया, गृह राज्य मंत्री हैं जवाहर सिंह बेड़म हैं, उनको यहाँ रामगढ़ रवाना किया गया। आज सहकारिता मंत्री हैं गौतम दत्त, उनको साफ बिल्कुल मान मनुहार के लिए कहा गया कि किसी भी कीमत पे रामगढ़ सीट पर यदि फतेह हासिल करनी है तो बगावत को रोकनी। और कई घंटों से जो गृह राज्य मंत्री हैं जवाहर सिंह बेड़म और जो सहकारिता मंत्री हैं प्रदेश के गौतम दत्त, वहां रामगढ़ में कैंप किए हुए थे और वहीं पर जो जय आहूजा है एक बड़ी संख्या में अपने समर्थकों के साथ वहां पर महापंचायत कर रहे थे। दोनों वहां गए, दोनों बड़े नेताओं ने जय आहूजा से समझाइश की और उनसे कहा कि पार्टी की नीति रीति नीतियों पर चलें और पार्टी ने जो फैसला लिया है उसका सम्मान करें और जो पार्टी के उम्मीदवार हैं सुखवंत सिंह उनका साथ दें। देखिए, दो दिन पहले जब महापंचायत यहाँ पर की गई थी सर्व समाज की, तो जो जय आहूजा हैं उन्होंने सुखवंत सिंह को कई ऐसे शब्द कहे थे, चुभने वाले शब्द कहे थे, लेकिन आज उन्होंने कहा कि जो पार्टी के बड़े नेता हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, उनकी समझाइश का मैं सम्मान करता हूं, पार्टी के रीति नीतियों का सम्मान करता हूं और हम सब मिलकर के रामगढ़ का चुनाव एकजुट होकर के लड़ेंगे। और उन्होंने ऐलान किया कि वो अभी से, आज से ही सुखवंत सिंह के प्रचार में जुटेंगे। और उनके मन में दुख जरूर है कि पार्टी ने उनका टिकट काटा, लेकिन जब दोनों नेताओं ने उनको एश्योर किया जय आहूजा को कि आने वाले वक्त में जो भी सम्मान होगा पार्टी की तरफ से उनको दिया जाएगा, तो जय आहूजा जय आहूजा को ये समझाइश है बिल्कुल ये सफल रही यहाँ पर। और निश्चित रूप से बीजेपी ने यहाँ पर एक बड़ा डैमेज कंट्रोल करने की जो कोशिश की है उसमें दोनों नेता सफल रहे हैं। और जो बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष मदन राठौड़, उनका सुबह आज सुबह भी एक बयान आया था कि बगावत जैसी कोई भी स्थिति नहीं है, पूरी पार्टी बीजेपी पूरी एकजुट होकर के चुनावी रण में उतरेगी। सुबह उनका बयान आता है और आप देखिए करीब चार से पांच घंटे में जो ये है बीजेपी ने रामगढ़ में यहाँ पूरी तरीके से जो बगावत को खत्म करने का काम किया और इसमें मदन राठौड़ की मेहनत रंग लाई है। और जो दोनों नेता जिनको ये जिम्मेदारी देकर के भेजी है, जवाहर सिंह बेड़म और जो गौतम दत्त, वो अपने इस मिशन में सफल होकर के जयपुर लौट रहे हैं। जी
बिल्कुल, लेकिन दिनेश, अमूमन हम लोग ये देखते हैं क्योंकि जिस कैंडिडेट को टिकट नहीं मिलता है जाहिर है कि उसकी जो नाराजगी है वो इसी तरह से खुल करके आती है, लेकिन यहाँ बात महापंचायत तक भी पहुंची है और हम लोगों ने देखा बड़ा खुलकर मुखर होकर के ये जो बात है विरोध की वो रखी गई। अब उनको मना लिया गया है, वो खुद भी इस बात को कह रहे हैं कि अब वो उपचुनावों में पूरी तरह से पार्टी के साथ में रहेंगे, लेकिन क्या ये चीजें ग्राउंड पर भी इसी तरह से एग्जीक्यूट होती हुई दिखेंगी या ये जो फ्रैक्शन हुआ है इसका इंपैक्ट कुछ हो सकता है चुनावों के अंदर, इसको कैसे देखते हैं आप?
निश्चित रूप से जो जय आहूजा हैं उन्होंने अपने हजारों समर्थकों की भीड़ में ये साफ ऐलान किया कि उनको दुख जरूर है, उनका टिकट कटा, लेकिन पार्टी के नेता जो समझाइश कर रहे हैं और उन्होंने कल जो भला बुरा कहा था सुखवंत सिंह के लिए, आयुष मैं आपको बता दूं कि उन्होंने जिस तरीके से लंपट, चरित्रहीन और दागी जैसे शब्दों का उपयोग दो दिन पहले कहा था और ये कहा जा रहा था कि मतलब बीजेपी एक अनुशासित सिपाहियों की पार्टी बीजेपी को माना जाता है, लेकिन जिस तरीके से जय आहूजा ने मोर्चा खोला वो काफी गुस्से में थे।
हम्म हम्म जी
लेकिन आज जब ये दोनों नेता जवाहर सिंह बेडम और गौतम तक रामगढ़ पहुंचे और वहां वहीं पहुंच गए जहां पर इस महापंचायत का जय आहूजा ने ऑर्गेनाइज किया था, इस महापंचायत को वहां पर बैठे कार्यकर्ताओं से अपील की, जय आहूजा से अपील की और जय आहूजा ने अभी जो ऐलान किया वो ये था कि सुखवंत सिंह का मन से प्रचार करेंगे, ये खाली थोथी घोषणा भर नहीं है।
हम्म हम्म
अब निश्चित रूप से ग्राउंड में वो किस तरीके से सुखवंत का साथ देते हैं, कितने दिन तक वहां सुखवंत सिंह के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के बीजेपी के लिए वहां वोट मांगते हैं, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन अभी उन्होंने जो ऐलान किया महापंचायत में, वो कहा कि मन से साथ हैं, मन से बीजेपी के साथ हैं, बीजेपी की रीति नीतियों का सम्मान करते हैं।
हम्म हम्म
कुछ उनको दुख जरूर था, कुछ गलतफहमियां हो गई थी, इसलिए उन्होंने जो बीजेपी उम्मीदवार है उनके लिए कुछ भला बुरा कह दिया था, लेकिन वो अपने शब्दों को वापस लेते हैं और पूरी पार्टी एकजुट है। जय आहूजा ने यह भी कहा कि पूरी पार्टी एकजुट है, एकजुटता के साथ यहाँ चुनाव लड़ेगी और कांग्रेस को शिकस्त देगी।
हम्म हम्म तो दिनेश, अब चूंकि नाराजगी उनकी जाहिर है कि अब दूर हो गई है, वो खुद पार्टी के कार्यकर्ताओं के बीच में इस बात को कह रहे हैं, तो अब अगर हम लोग इस चुनाव को देखें तो क्या स्थिति नजर आती है? क्या अब यहां पर एक टफ फाइट या मुकाबला या जो समीकरण पहले बन रहे थे उसी तरह की कुछ परिस्थितियां इस बार इस उपचुनाव में देखने को मिलेंगी?
निश्चित रूप से आयुष मैं आपको बता दूं कि कल तक हम बात करें, आज चंद घंटों तक हम पहले बात करें तो निश्चित रूप से बीजेपी के सामने कई चुनौतियां थी।
हम्म
बीजेपी को इस बगावत का बड़ा नुकसान उठाना पड़ता और ऐसा माना जा रहा था कि बीजेपी हंसकर ये सीट कांग्रेस की झोली में दे रही है, लेकिन अब बीजेपी ने ए, मतलब बिल्कुल एक तरीके से ए, कहा जा सकता है कि पूरा गेम चेंज करके रख दिया है। जय आहूजा को मना मना करके बीजेपी ने मतलब आप ये मान के चलिएगा कि जो बीजेपी के सामने बड़ी चुनौती थी उस पर पूरा पार पा लिया है।
हम्म हम्म हम्म
रही बात कांग्रेस की, तो कांग्रेस के मैदान पर यहाँ पर जो दिवंगत विधायक है जुबेर खान, उनके बेटे हैं आयरन खान, उनकी औपचारिक घोषणा मात्र होना यहाँ पर बाकी है।
हम्म
उन्होंने चुनाव प्रचार शुरू कर दिया और बिल्कुल हर किसी की जबान पर यह है कि कांग्रेस के उम्मीदवार आयरन खान होंगे।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जो कांग्रेस भी इस चीज से बड़ा मतलब कांग्रेस में एक पॉजिटिव मैसेज था कि बीजेपी में बगावत है, बीजेपी में गुटबंदी है, बीजेपी में गृह कलेश है, लेकिन अब जो कल तक कांग्रेस जो बड़ी उत्साहित नजर आ रही थी, अब कांग्रेस के पास भी इस फैसले से उतनी ही टेंशन थी जो टेंशन कल बीजेपी के पास है।
जी
जी।
जी चलिए दिनेश, बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस तमाम बातचीत के लिए।
जय आहूजा जी का परिवार भारतीय जनता पार्टी का संस्कारित परिवार है। माननीय ज्ञानदेव जी आहूजा जी ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से अपनी यात्रा शुरू की और भारतीय जनता पार्टी में रहकर इस पार्टी को सींचने का काम किया। यहाँ से कई बार विधायक रहे, चुनाव लड़े और उनकी विरासत के रूप में जय आहूजा जी बचपन से स्वयंसेवक के रूप में और फिर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में काम करते रहे हैं। हमारा पारिवारिक मसला है। पिछली बार भारतीय जनता पार्टी ने भाई जय को यहाँ से प्रत्याशी बनाया और अब की बार उपचुनाव में सुखवंत जी को प्रत्याशी बनाया है। परिवार में चर्चा करके हमने जब जय आहूजा जी से और ज्ञानदेव जी से बात की तो इनका जो भाव है, इनके जो खून में राष्ट्रीयता, इनके खून में सनातन, इनके खून में मेवात में रहने वाले उन सनातन प्रेमियों की संरक्षा और सुरक्षा, उसको सुनिश्चित कैसे किया जा सके, वो जब भाव इनके दिल में देखा तो निश्चित रूप से हमें भी कुछ सीखने को मिला है। और आपने यही कहा कि मैं परिवार का सदस्य हूं और भारतीय जनता पार्टी सरसब्ज रहे माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में सातों के सातों विधानसभा के उपचुनाव भारतीय जनता पार्टी जीते, उसके लिए रामगढ़ में मैं भारतीय जनता पार्टी के लिए तन से मन से धन से काम करूंगा, ये उन्होंने कहा है। निश्चित रूप से हम इनको साधुवाद देते हैं, इनको बधाई देते हैं और अग्रिम बधाई देते हैं कि ये जय आहूजा सिर्फ रामगढ़ का नेता नहीं, ये राजस्थान के युवाओं की पहचान और राजस्थान के नेता के रूप में बनकर भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करेंगे।
जब कोई निर्णय होता है तो कहीं ना कहीं कोई न कोई बात उठती है। निश्चित रूप से पार्टी इस पे समीक्षा भी करती है। मैं इस अवसर पर आदरणीय जय जी को मैं अपनी ओर से धन्यवाद देना चाहूंगा। जिस संघ परिवार के संस्कारों से के साथ आप बड़े हुए, जो सेवा के कार्य आपने किए हैं अपने जीवन में, उन सेवा कार्यों के साथ साथ सनातन धर्म के प्रति जो आपके भाव हैं, जो भारतीय जनता पार्टी परिवार के प्रति जो आपके भाव हैं, उन भावों को नहीं छोड़ते हुए आपने भारतीय जनता पार्टी को समर्थन दिया, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को समर्थन देकर के अपना जो है कहीं ना कहीं जो बड़प्पन है वो दिखाने का काम किया है।
आप इतनी तारीफ कर रहे हैं लेकिन टिकट क्यों कटी?
निश्चित रूप से निर्णय होते हैं। अब निर्णय प्रक्रिया में सामूहिकता का भाव रहता है, कोई निर्णय अगर इस प्रकार से हो जाता है, लेकिन इनको पार्टी जो है उचित सम्मान भी देगी और निश्चित रूप से ये भारतीय जनता पार्टी का उज्जवल भविष्य है।
पिछली बार उनको जुबेर खान ने लड़ाने का आरोप लगाया था, जुबेर खान की झोली में जाके बैठे थे और झंडे भी जलाए थे, ये भी आरोप लगा, फिर आपने टिकट नहीं दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद, thank you.
ऐसे में प्रत्याशी को टिकट देना कहाँ तक उचित है?
ये जो आप बात कर रहे हैं ये केवल और केवल जो है कहीं ना कहीं से अपनी तरफ से कहीं उपज है। निश्चित रूप से वो भी पार्टी के कार्यकर्ता है, उन्होंने पार्टी का लोकसभा में भी काम किया है और निश्चित रूप से कोई बात हुई है, पार्टी ने जो निर्णय लिया है सभी लोग उसके साथ हैं।
देखिए, हम लोग बचपन से, मैं संघ का स्वयंसेवक हूँ, हिंदुत्व का विचार मेरे खून में बहता है। आहूजा साहब ने भी मुझे कहा कि हम औरों जैसे नहीं हो सकते, औरों में और हमारे संस्कार में, चरित्र में बहुत अंतर है, हमको अपनी जगह पे कायम रहना चाहिए। मैंने आ, अपने परिवार में, हमारे मेरे पिताजी से वो तीन साल छोटे हैं, छह भाई बहनों में सिर्फ आहूजा साहब ही हैं और भगवान उनको स्वस्थ रखे तो इस उम्र में उनके दिए गए आदेश की मुझे पालना करनी थी और मैं ऐसी नाकारा संतान नहीं हूं जो अपने बड़े बुजुर्गों की, परिवारजनों की आज्ञा का पालन न करूं। दूसरा, जैसे जैसे मुझे ये समाचार आ रहे थे कि जैसे पिछली बार आ, हमारे परिवार में फूट हो गई और जगह जगह मेव गांव से लोगों ने दाढ़ी मूछ मुंडवा ली और जगह जगह से गाड़ी साधन लेकर के भीड़ भीड़ तंत्र उन्होंने क्रिएट किया और कहीं कहीं को उनके मन में बैठने का विचार भी आया होगा तो उनको चुनाव लड़ने पे मजबूर किया गया, उनको बैठने नहीं दिया। वो भीड़ तंत्र की सूचनाएं मेरे नेटवर्क से मुझे लगातार मिल रही थी कि यहाँ पे कांग्रेस के षड्यंत्र से बहुत बड़ा भीड़ तंत्र का हिसाब किताब बना करके और मेरे को लड़ने के लिए मजबूर करेंगे। पर सौभाग्य से आज जो भीड़ आई वो बहुत संगठित और व्यवस्थित तरीके से आई। सब लोगों को मैंने व्यक्तिगत आग्रह किया, गांव-गांव में उनको अपनी पर्सनल गाड़ियां लाने के लिए कहा और उन सब लोगों ने, प्रतिनिधियों ने अपनी अपनी बात भी रखी। हमारा पक्ष हमने माननीय मुख्यमंत्री जी सहित हमारी सरकार और पार्टी को कन्वे किया। लेकिन हमारी जो प्रॉब्लम है वो सरकार भी नहीं है, पार्टी भी नहीं है, बगावत भी नहीं है। हमारी प्रॉब्लम या हमारी यू एस पी हमारा ब्लड है। हमारे ब्लड में जो बहता है हम उसको बदल नहीं सकते। वो कभी वक्त जरूरत नीला हरा पीला नहीं हो सकता। वो हमारा जो रक्त है वो हमारे धर्म के साथ जुड़ा हुआ है और हमें अपने देश धर्म की सुरक्षा भाजपा के साथ ही दिखाई देगी।
सर, कल तक आप जिनको पार्टी विरोधी और इस तरीके के आरोप लगा रहे थे, मैं उन प्रत्याशी की बात कर रहा हूँ, क्या जय आहूजा उनके समर्थन में रहेंगे?
आपने आपने कहा था झूठा मक्कार कपटी, और आज वो सही कैसे हो गया फिर?
मैं मैंने मैंने भारतीय जनता पार्टी और कमल के फूल को समर्थन दिया है। मैंने भारतीय जनता पार्टी और कमल के फूल को समर्थन प्रदेश नेतृत्व से, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी से, मेरे सगे भाई से बढ़ के माननीय जवाहर बेडम जी से बात करके, माननीय दक्ष साहब से बात करके, हमारे बड़े भाई पुनीत कर्नावट जी, सरदार इंद्रजीत सिंह पाटा। परिवार बहुत बड़ा है, परिवार में एक जने से नाराजगी हो सकती है, दो भाई भी आपस में लड़ते हैं और एक दूसरे को क्या नहीं कहते, कह देते हैं, समय आता है चला जाता है, लेकिन परिवार के बड़े बुजुर्गों का, समझदार लोगों का काम होता है कि परिवार में फूट हो जाए, झगड़ा हो जाए तो उसको मिटाना, हमारी फूट का लाभ कोई और न ले, इसलिए मैंने बड़ा मन दिखाया है। रही बात ताकत की, तो जनता की ताकत से बड़ा कुछ नहीं है। आपने औरों को भी देखा होगा और सिर्फ दो दिन के अंतराल में इतनी बड़ी बड़ी दो पंचायतें, आपने भी ऐतिहासिक पंचायतें देखी होंगी, और सिर्फ पंचायत नहीं थी, लोगों की आंख में आंसू थे।
तो आप सुखवंत सिंह का प्रचार करेंगे?
मैं भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट सुखवंत सिंह का भरपूर प्रचार करूंगा, चुनाव जितवाऊंगा और राजस्थान विधानसभा में उनको यहां से प्रतिनिधित्व करने भी।
और चलिए इस बीच एक बड़ी